बहुत दिनों से ये मन में लालसा थी कि हम लोग चित्रकूट चले। चित्रकूट की हम अनेक प्रकार के प्रशंसा सुने थे। जब मैं वाल्मीकि रामायण या रामचरितमानस पढ़ा करता था तो मेरे मन में एक लालसा, एक ख्वाब रहता था कि हम किस दिन चित्रकूट चलेंगे, लेकिन किसी कारणवश जा नहीं पाते थे, अवसर नहीं मिलता था और मेन कारण था कि वहाँ के किसी भी महात्मा से परिचय नहीं था। ये मन में रहा करता था कि वो कैसी होगी चित्रकूट का धाम, कैसा है राम का पथ। रामायणों में पढ़ा जाता था कि वनवास के समय भगवान राम अयोध्या से निकले और तमसा नदी पर विश्राम किए। तमसा नदी से चले तो सिंहबेरपुर में निषाद राज गुहराज से भेंट किए। सवेरे गुहराज ने नौका द्वारा गंगा पार कराए तो भगवान राम प्रयागराज पहुँचे, जहाँ भरद्वाज ऋषि का आश्रम था और भर भरद्वाज ऋषि से भेंट करके वो चित्रकूट पहुँचे और चित्रकूट पर ग्यारह वर्षों तक रहा। उनकी अनेक बातें वहाँ को और उस धरती की, उस भूमि की महिमा सुनी जाती है, लेकिन वह दिन, वो समय अवसर आया। हम लोगों से एक संत से फ़ोनों पे बात हुआ फ़ोन पर, और वो संत थे सूरदास रामपाल महाराज। उनके परिचय से उन्होंने कहा कि आप लोग आइए, मैं पूरा सहयोग करूँगा। हम लोग चौरी चौरा से ट्रेन पकड़े और पहुँच गए प्रयागराज। प्रयागराज में जाकर भरद्वाज आश्रम के दर्शन किए और उसके बाद वहाँ से ट्रेन पकड़े तो हम लोग उन पहाड़ी इलाकों को देखते हुए बड़ी मनमोहक लगता था, सुंदर लगता था, हरा भरा मैदान और जंगल, कहीं पहाड़। ये मन में लालसा होती थी कि काश इसी राह भगवान राम आए होंगे। जब पहुँचे चित्रकूट धाम कर भी, वहाँ से हम लोग टेंपू पकड़े और पहुँच गए चित्रकूट धाम। वहाँ पर एक जो संत थे सूरदास महाराज, उन्होंने अपने शिष्य को भेजा कि जाइए उन लोगों को चौराहे से ले आइए, और वहाँ पर पहुँचे कुंभकर्ण। कुंभकर्ण नाम तो है, लेकिन काम तो उनका अजीब है। वास्तव में कुंभकर्ण भी कोई बुरा व्यक्ति नहीं था। अपने भाई रावण के लिए और देश के लिए अपनी जान को दे दिया। रावण को बहुत समझाया था कि भैया तुमने गलती की, लेकिन उस बात को समझे नहीं। फिर भी अंत में यह कह के गया कि ये भाई वो भाई नहीं है कि भाई को विपद पड़ने पर छोड़ देगा, कुछ भी हो परिणाम, लेकिन ये भाई भाई के लिए और देश के लिए लड़ेगा। लेकिन एक बात याद रखना कि अगर मैं मर जाऊं तो लड़ाई बंद कर देना। तो वो कुंभकर्ण था, लेकिन इस शिष्य के भी नाम कुंभकर्ण थे, लेकिन वास्तव में राम भक्त थे। चौराहे पे जाकर हम लोग को इंतज़ार किए और इंतज़ार करके हम लोग को आश्रम ले गए। आश्रम पे जो संत थे, जो महंत थे, उनका गुणों की वर्णन शब्दों से नहीं हो सकता।
साखी और शब्दों में सुना जाता है कि वृक्ष कबो ना फल बखे, नदी न संचे नीर, अपर मारत के कारण साधु धरे शरीर। इन सा इन साखियों को वो महात्माओं ने साक्षात किया। निस्वार्थ प्रेम करने वाले हम लोग ग्यारह लोग थे। पाँच दिनों तक भोजन पानी किए, लेकिन थोड़ा भी ईर्ष्या और दोष देखने को नहीं मिला। एक मेहमान के तरह हम लोग को आदर सत्कार किए। मैंने प्रणाम किया कि धन्य है ये धरती, धन्य है यहाँ के महात्मा। वास्तव में आज भी भगवान राम के गुण, उनके प्रेम यहाँ के कर कर में वास करता है। उन संतों को देखकर मन गदगद हो गया और वास्तव में लगा कि जो सुख का सागर चित्रकूट में है वो कहीं नहीं है। निस्वार्थ व्यवहार प्रेम करने वाले, हर लोग को भगवान से जोड़ने वाले, उन लोगों का भाव और विचार हम लोग के साथ साथ तीर्थ यात्रा कराए। वहाँ भजन भी होती रही, भोजन भी होती रही। समय समय से भजन होता, विचार होता, सत्संग होता, महात्माओं की मधुर वाणी सुनने को मिलाता मिलता था, जिससे हम लोग का मन गदगद हुआ। धन्य है चित्रकूट धाम, धन्य है रामपाल महाराज, सूरदास रामपाल जी, धन्य है उनके उस आश्रम के महंत, जिनके यहाँ हम लोग रहकर पाँच दिन भोजन पानी और सत्संग किया, जहाँ से हम लोग को घूमने का अवसर मिला। और कुंभकर्ण जो उनके शिष्य थे, वास्तव में उतनी सेवा कोई नहीं कर सकता जितना भाव विभोर होकर एक एक को देख रेख करते थे और कोई कमी नहीं आती। इसलिए आज भी ऐसे संत महात्मा हैं जो देश के लिए, भक्ति के लिए, भगवान के लिए अपने जीवन को निछावर कर देते हैं और सबसे ऊपर व्यक्ति का व्यक्तित्व रखते हैं। धन्य है। आगे की बात और मैं अगले एपिसोड में बताऊंगा। तब तक के लिए साहेब बंदगी, साहेब।